हेलो दोस्तों दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों ये देखिए Rice Beer मैंने ये बोतलों में ही डिकेंट होने के लिए रखा था। तो दोस्तों ये देखिए इनका सभी ये देखिए सेडिमेंट नीचे बैठ चुका है। तो अभी दोस्तों इनको मैं ऊपर ऊपर से उठाकर ये देखिए दूसरी बोतल में डालने जा रहा हूँ। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों ये इसमें गैस बन चुका है। तो ये दोस्तों इसका गैस निकालते रहने का है, जब भी ये डिकेंट के लिए रखते हो इसको तो इसका गैस निकालते रहने का है। क्योंकि दोस्तों ये फिर ये देखिए ये इसमें घुलना शुरू हो चुका है, जो भी नीचे बैठा था वो इसमें गैस बन जाने की वजह से ये देखिए ये फिर ऊपर को उठ चुका है। तो दोस्तों ये मुझको दोबारा डिकेंट करना पड़ेगा। तो आप भी अगर इसको ऐसे डिकेंट करने के लिए ये बोतल में रखते हो तो दोस्तों इसको रोज़ खोल कर हल्का सा इसका जो गैस है निकालते रहने का है। तो ये देखिए मैंने ये निकाला नहीं था गैस, क्योंकि मैं कहीं गया हुआ था। तो ये देखिए आज ही लौटा हूँ, तो ये मैंने सोचा कि इसको अभी ऊपर ऊपर से उठा लेता हूँ, लेकिन मैं गैस नहीं निकाला था। तो ये देखिए दोस्तों ये फिर इसमें ये देखिए बोतल में घुल चुका है। तो अभी इसको दोबारा डिकेंट करूँगा मैं। तो मैं अभी बाकी जो बोटल्स है उनके ढक्कन को खोल कर भी उनकी गैस रिलीज कर देता हूँ। यह देखिए दोस्तों इस बोतल में भी ये देखिए ये नीचे से ऊपर उठना शुरू हो चुका है। दोस्तों ये सभी बोतलें बहुत ही एयर टाइट बोतल्स है। तो ये देखिए ये इनका गैस रिलीज नहीं किया था। तो दोस्तों आप भी ये गलती मत कीजिएगा, इनका ये हल्का सा ढक्कन खोलकर गैस ज़रूर रिलीज करते रहिएगा। या फिर दोस्तों आप इसको जार में डिकेंट करें तो सबसे बढ़िया रहेगा, क्योंकि जार के ऊपर एयर लॉक लगा होता है तो वो गैस को बाहर पास करता रहता है, उसमें ऐसे प्रेशर नहीं बनता है। तो इसमें ये देखिए ये गैस का प्रेशर बन चुका है, जिस वजह से ये देखिए मेरा ये डिकेंट किया हुआ सभी ये देखिए फिर ये इसमें घुल चुका है। तो इसको अभी दोबारा डिकेंट करना पड़ेगा।